आप लोग जितना मर्जी चिला चिनी कर लो आएंगे तो मोधी साड़ा मोधी बले बले बाकी सारे थले थले इस बगिया में फूल खिलाने वाले पंडित जो आला नेरूत है तिशनू के अवतार है मोधी जी सत्तर सालों में क्या काम होए एक वर दीजे केमरा होते हैं आपकी पैदाइस्ति जो ये कहना चाहते हैं ना मतलब की सारा काम कॉंग्रेस निकालती है और सदार पुठेल जी की आतमा मोधी जी में है गांदी नकिया देश का ना समरा है मादना गांदी जी सदार पुठेल को भार्दान मंतरी बना देते तो आज देश की हल्ग कुछ और होती नमश्कार में शिखा आप सभी का स्वागत है भाईया जी का जब में एक पर फिर से हम लोग जनता के बीच में आ गया है राय लेने के लिए कि 2024 में आखिर वो किसको चाहते है केंद्र में चार सो पार के नारे भाजपा लगा रही है लेकिन कुछ लोग कियते हैं कि चार सो पार तो नहीं होगी लेकिन भाजपा बाहर जरूर हो जाएगी तो जानता की राय लेना जरूरी है तो क्या कहेंगे सर्दार जी चार सो पार पे आपकी क्या रहा है अभी उनको तो वे पता हैं कि बिहार में उनके 40 सीट है उसमें उसको सोच होना चाहिए बिहार में तो तक्कड की लड़ाई है बीजे भी वहां से हाथ दो रहा है बिहार से पर यूपी से भी काम खराब हो रहे हैं उनका के पार लगने बाले हैं जनता बैठाता भी उतारता भी है जनते के हाथ में हैं वो कह रहे हैं मैं सुपर पाबर हूं वो सुपर पाबर तो जनता बनाता है और मैं हम लोग 10 साल में देख लिए कि क्या सूपर बाबर है जनता को क्या सूपर बना दिया वह अपने आपको सू तो हमें उसमें डिवेट लड़ने का जगरत नहीं पड़ता मारा हम अपने घर को देख रहें यह चीज होना चाहिए यह नहीं कि हम एक दूसरे से लड़ना चाहिए चाचा कंगना रनाउत ने कहा है कि विष्णू के अवतार है मोदी जी मैं भी कहूंगा विष्णू के अवतार है मोदी जी क्यों उनका काम वो जनता के 140 करोड जनता के दिल में बसे हुए हैं बच्चा बच्चा मोदी मोदी कर रहा है आज जो कांगरेस ने 50 साल में नहीं किय उन्होंने 10 साल में कर दिया राम मंदिर मेरी बास उनो बेटे मेरी बास उनो जनता की भावना को देखो आप जनता की भावना देखो न वह कितना प्यार करते हैं मोदीजी से 240 करोर जनता के दिल में बसे हुएं है तल हैं पारती की जंता है भ differently से नहीं तो कि पंजाब में भी अगार Mind particularab में नहीं है और और वी देश मेंिये पर दिल्ली में लिकी तो 7 सीटे बीजये भी यह heck और बल्म काल तो हम ताजी महल में जाके सोएंगे जब सो लेंगे न वह से केड़ कॉप हो जाएंगे प्लेन से तिकर दिखाएंगे आप लेटाज कर दो ना पहले ना बोले साथू सेट हे ले अब अबिना मीले तो ताइम बताएगा वच्छाइगा वच्छा टाइम इसे उमीद पे तो दुनिया टी की हुई है रियल्टी है उन 14 में भी आगे उननीस में भी आगे अपकी हैट्रिक लगा देंगे आप पहले भी थे 15 साल तक रहें और ऐसी हबा चले कि 15 साल में हमको दिली सेपको एक जगह सेटा दिये एक ही हबा था ना 15 साल तक थे कॉंग्रेस को इतना सपोर्ट कर रहे हैं आपको बता रहे हैं जिस टाइम अंग्रेज गये थे छोड़के उस टाइम इन बीड़ जी को हमसे तो सिनियर है हमारे पल्ले थे क्या और उसने एक एक जमीन नीचे से लेके हर चीज दिया है आज यह पढ़ाई भी किया होंगे यह कांग्रेस ने क्या दिया आपको यह लगता हम जिदी है पब्लिक खड़ी है 24 के बाद ही पैदा हुए लेकिन जो मैं मुद्धा है उससे बात ही बंदा सोचता कि मैं ही मेरी 24 पैदा हूँ आपको जबाब मिलेगा और यह यूबा देगा अच्छा सर से यह पूचे सतर सालो हमें क्या काम हो एक वार लीजे केमरा होता है क्या आपकी पैदा हिस्ती है आज यह पता क्या चाहती है वीजय पी चाहती है कैसे बनली जाएगी हर परदान मंतरी ने अपने हिसाब से देश का विकास किया लेकिन जो पचास साल में नहीं हुआ जो लड़का ना यह भाक्षपा का समर्ता के यह भी कह रहा है कि 14 के बाद आजादी मिली नहीं नहीं बेटे यह चाहती हो संताली से मिल गई थी लेकिन जो पचास साथ साल में कांगरेस ने किया वह दस साल में मोदी ने कर रहा हूँ जो यह कहना पप्पोगोसित कर दिया इतना एजूकेट बंदा उसके घर परिवार से इतने परदानमंद्री उन्हों देश की कुछ नहीं करा पिरी पर दानमंद्री इंदरा गांदी जवाला नहीरू कुछ करा ही नहीं नहीं जो पर हमला करवाया था उनके वारे में क्या कहने चाहोगे आपने बाता हैंगे नहरू जी जब नहरू जी जब देश अजाद हुआ तो सरदार पतेल को चौदाधtal मुलियक और नहरू जी को एक बोट मिली मातमा गांधी ने नहरू जी को परदानमंत्री बना दिया अगर आज सरदार पतेल उस समÈं मातमा गांधी जी सरदार पठेल को परदान मंत्री बना देते तो आज देश की हचा छोर होती हुआ हमने कर रहे हैं यह जो बताए ना यह बीना अदूरी मनत सोच रखे हैं जब ना साथ वोट की बता दिये ठीक है जब लोक्तंत में जब अलक्षन हुआ ना उस टाइम पठेल जी जा चुके थे अधर चले जब चले चुके थे गांधी ने किया देश का ना समरा अब यह तो इस नहीं को हूंगा इनकी अपनी विचार है लेकिन मैं यह कहता हूं अगर सदार पुटेल को बना देते तो पाकिस्तान के भारत कर शुड़े नहीं है तो पाकिस्तान को अधराबाद बचा लिय तो फाकिस्तान के भी दो टूकरे इंद्रा गांधी ने करवा है बंगला देश ने अभी हमारे पास जो मिल रहा है अभी मैं एक आदमी अभी कि टेट के बाद में हम उसमें पाकिस्तान के दो टुकरे वे तो सेना नहीं भी सेना कभी हो है आज हमने गहर में दाल मखनी बनाते हैं और बर्या रोटी तंदूरी खाते हैं लच्छे वाले ठीक है मगर उस तैम में क्या सिष्टम था हमारे महबाब को चाह टाइम रोटी नहीं मिलता था उस टाइम की बात बता रहिए उस टाइम कीस तैम केसा सोजेशन होगा कैसा टाइ देखिए आज के समय एक दूद की थैली दस रूपे की है पर उस पर जी अस्ती लगा हुआ है इससे ज्यादा और गिर्वी अरकत क्या है देश ऐसा बर्वाद हो रहा है इसको कोई कुछ नहीं कह सकते देश इतनी प्रगती कर रहा है वो नहीं दिखाई देरा देश इतनी प् प्रगती करो और पूछ नहीं कंपनी दे दिया यह करोना काल में पांस्तो करोर अब लोग जितना मर्जी चिला चिलनी कर लो आएंगे तो मोदी साड़ा मोदी बले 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 बाकी सारे भुष्भाट मोदी जिए कि मोदी कोई बले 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 यह कर भोड़ा वह थे खुद तरुद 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 यह देले वह भूद आपको दिख रहो थे लोगी यह देले लकोटे है की सभी बागए हैं वे चीज वो मैं कह सकता हूं ने गलत इस ऑपको आप कर नहीं को देश है अगर यहां कि ठीक है थे इस इसकोल कोर नहीं कर दो कि हमारे देख को भी हीन्दू मैं साथ रहता हूं आप जब रमायन गीता पर आते हो कभी बोलते हो चिरांगे तो मैं सुना दि कुछ लोग कहता है बले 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 तो कुछ लोग है तो कहता है हमारे पास तेकनोलीजिक आगे है मेरा सासन मेरे पास है फोजी मेरे हाथ में है बहुत बारत मजगूत हो गया उसको ने कर सकता है उसे महत की सजा ने सकता रेक कंजर इसके मदलब तुम वेकार है मैं तो डैरेक्ट बोलता हूं अगर आज मैं गलत हूँ आप मुझे उठाईए इन प्रण पर चल रहा है यूपी में तो आप बागी जगह नहीं चल रहा है क्या है बागी मेहदी लगा है कि चूरा पहन रखा है हम सेंट्रेल को यह कहते हैं नियम लगा तो सारे स्टेट के लिए एक जैसा लगा नहीं तो नियम हटा दू गुर्द्वारम जाते हैं लंगर दे पूरी वीडियो पे अपनी राय जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जोड़िए मिलता है फिर अगली खबर के साथ तब तक के लिए धन्यवाद कर दो दोर के लिए ऑम महज़िए तक के लिए तक के लाय जरा हमें बॉक्स भक के लिए-पनी योड़ पिरो êtes उम भ Сейчас सुआ पर के लाय जरूर झार राय जरूर दिएá।